Hi everyone, welcome to Dakshin Swad. तो आज का हमारा recipe है green coconut chutney, hare dhaniye aur nariyal का बना हुआ चटनी। तो चलो recipe की ओर चलते हैं। और हाँ, याद से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जो भी नए वीडियोस डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंच जाए। तो चलो recipe देखते हैं।
तो INGREDIENTS में सबसे पहले ग्राइंड करने के लिए हमें चाहिए आधा कप कद्दूकस किया हुआ नारियल, फ्रेश धनिया पत्ता, एक छोटा पीस अदरक, थोड़ा इमली, दो हरी मिर्च, एक टेबलस्पून चना दाल और स्वाद अनुसार नमक। और तड़के के लिए एक टेबलस्पून तेल, एक टेबलस्पून उड़द दाल, एक टेबलस्पून सरसों, करी पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च। तो सबसे पहले एक मिक्सी के जार में कद्दूकस किया हुआ नारियल, इमली, दो हरी मिर्च, तो हरी मिर्च का कितना तीखा है उसके हिसाब से डालिएगा, मैंने यहाँ पर दो लिया है। छोटा पीस अदरक, एक टेबलस्पून चना दाल। उसके बाद हमने जो फ्रेश धनिया पत्ता लेके रखा हुआ है, फ्रेश कोरिएंडर लीव्स, वो इसमें डाल दीजिएगा। फ्रेश कोरिएंडर लीफ और स्वाद अनुसार नमक। अब इतना मिक्सी के जार में डालने के बाद थोड़ा पानी डालकर हमें इसको अच्छी तरह ग्राइंड करना है। तो मैं इसको अच्छी तरह ग्राइंड करके लाती हूँ। तो अब देख लीजिए, चटनी बिल्कुल फाइन पेस्ट ग्राइंड कर लिया है और बिल्कुल आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया रंग है, बढ़िया green colour है। तो अब तड़के के लिए एक बर्तन में आप एक टेबलस्पून तेल, उसमें सरसों डालकर वो थोड़ा स्प्लेटर होने के बाद हम इसमें एक टेबलस्पून उड़द दाल डालेंगे। उड़द दाल डालकर हल्का सा उसको सौटे कर लीजिए। उसके बाद सूखी लाल मिर्च और जो करी पत्ता हमने लेके रखा हुआ है वो सारा डालकर आपको अच्छी तरह भून लीजिए। तो हमारा तड़का यहाँ पर तैयार है। अब इसको चटनी के अंदर डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और हमारा green coconut chutney झटपट बन गया है। बहुत ही जल्दी बना सकते हो और बहुत ही एक यूनिक टेस्ट है इसका। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। I hope आज का video आप सबको बहुत पसंद आया होगा और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करके दीजिएगा। तो अगले ऐसे ही इंटरेस्टिंग नए recipe के साथ फिर आपसे मिलूंगी। Thank you and bye.